हेलो एंड नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel learn with RP पर। आज मैं आपको हिंदी गद्य साहित्य का शुक्ल युग एकदम कंप्लीट कराने वाला हूं। तो दोस्तों 10 के जो कोर्स में सिलेबस में शुक्ल युग ही निर्धारित किया गया है, बाकी भारतेंदु युग, द्विवेदी युग वो आपने कक्षा नौ में ही पढ़ लिया है। तो अब हम शुक्ल युग के जो प्रमुख प्रमुख क्वेश्चन एग्जाम में पूछे जाते हैं board exam में, इससे क्या होगा कि शुक्ल युग को पढ़ने से आपके पाँच नंबर क्लियर है कि आपका हो जाएगा, ठीक, क्योंकि पाँच नंबर के क्वेश्चन इसी से आते हैं, जो दो दो नंबर करके तीन क्वेश्चन आते हैं, ठीक। और फिर रीतिकाल और जो भक्तिकाल उधर के बचे हैं उनको भी मैं कंप्लीट कर दूंगा। तो शुक्ल युग और एक और है शुक्लोत्तर युग, जिसको छायावादोत्तर युग भी कहते हैं, तो उसको हम अगले वीडियो में कंप्लीट कर देंगे। तो इससे पहले हम शुक्ल युग के बारे में आपको आज संपूर्ण जानकारी दे देते हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक। तो चलिए शुक्ल युग के बारे में पढ़ रहे हैं। तो पहले इसकी समय सीमा जान लेते हैं, जो कि वेरी इंपॉर्टेंट है, पूछ लिया जाता है कि शुक्ल युग की समय सीमा क्या है। तो आप बता दीजिए कि शुक्ल युग की समय सीमा 1919 ईस्वी से 1938 ईस्वी तक है, ठीक। तो शुक्ल युग की समय सीमा कब से कब तक है? 1919 ईस्वी से 1938 ईस्वी तक। आप क्या करें, इसको याद करने के लिए 19 में 19 ही जोड़ दें तो 1938 आ जाएगा, ये शॉर्ट ट्रिक से याद हो जाएगा, ठीक। तो 1919 से 1938 तक इसकी समय सीमा है। और इसके अन्य नाम जो हैं छायावादी युग, प्रसाद युग एवं प्रेमचंद युग के नाम से भी शुक्ल युग को जाना जाता है। यदि पूछ लिया जाए कि छायावादी युग की समय सीमा बताएं तब भी आपको यही लिखना है, प्रसाद युग की समय सीमा बताएं तब भी आपको यही लिखना है, प्रेमचंद युग की समय सीमा बताएं तब भी आपको यही लिखना है, ठीक। इतना ध्यान रहे, ठीक। तो आप इन नामों को जरूर याद कीजिए, क्योंकि ज़्यादातर क्वेश्चन नाम बदल करके ही पूछता है कि प्रेमचंद युग के प्रमुख लेखक कौन है, ठीक, तभी आप अटक जाते हैं। तो इनको ध्यान दीजिए, नाम जरूर याद कीजिए और समय सीमा, ठीक। और प्रमुख लेखक इसके कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी हैं शुक्ल युग के प्रमुख लेखक, ठीक। पूछ लिया जाए कि प्रसाद युग के प्रमुख लेखक कौन है तब भी आपको रामचंद्र शुक्ल लिखना है, छायावादी युग के तब भी आपको यही लिखना है, ठीक। तो इसको आप ध्यान दीजिएगा। और देखिए शुक्ल युग के इस प्रकार क्वेश्चन आ जाते हैं कि शुक्ल युग के दो निबंधकारों के नाम लिखिए, दो उपन्यासकारों के नाम लिखिए, दो कहानीकारों के नाम लिखिए, ठीक। तो आप क्या करते हैं, पूरे कहानीकारों के नाम याद कर लेते हैं और जब एग्जाम देने जाते हैं तो क्या करते हैं, उपन्यासकारों को निबंधकार बना देते हैं और निबंधकारों को उपन्यासकार बना देते हैं। इससे क्या होता है, गलती हो जाती है। तो आपको सिंपली क्या करना है, दो दो याद करना है। जैसे मैंने लिख कर दिया हूँ, जो बॉक्स में दिया रहता है आपकी बुक में साइड में, उसी को आपको याद करना है, क्योंकि उसी में से रचनाएं भी पूछ लेता है कि ठलुआ क्लब किस युग की तथा किसकी रचना है, तो इसमें आप अटक जाते हैं। तो इतना ध्यान दीजिए। रामचंद्र शुक्ल की रचना है चिंतामणि, जो कि निबंध विधा में है, क्योंकि रामचंद्र शुक्ल जी इस युग के प्रमुख निबंधकार हैं, ठीक। और गुलाब राय जिनकी रचना है ठलुआ क्लब, ठीक। तो इतना ध्यान दीजिएगा।
और अब आइए देखते हैं दो उपन्यासकारों को। तो उपन्यासकारों में पहले आते हैं प्रेमचंद, जिनका उपन्यास है गबन, और दूसरे आते हैं चतुरसेन शास्त्री, जिनका उपन्यास है आत्मदाह। ठीक, तो दो उपन्यासों को भी याद करें और ये बदल करके भी पूछा जा सकता है कि प्रेमचंद युग के उपन्यासकार का नाम बताइए, प्रमुख उपन्यासकार, या फिर प्रेमचंद युग के प्रमुख उपन्यास का नाम बताएं, ठीक, या फिर पूछ लिया जाए कि गबन किस युग की रचना है, तो आपको ये ध्यान बहुत ज़रूरी रखना है। और ये आत्मदाह किसकी रचना है, तो वेरी इंपॉर्टेंट ये क्वेश्चन बन रहे हैं, इन्हें आप समझ लीजिए। और देखिए कहानीकार भी पूछ सकता है कि शुक्ल युग के दो कहानीकारों के नाम बताएं, तो आपको क्या करना है, हरि ये सॉरी जयशंकर प्रसाद जिनकी रचना है पुरस्कार, और प्रेमचंद जिनकी रचना है पंच परमेश्वर। ठीक, तो कहानीकार भी आपको याद कर लेना है। और देखिए नाटककारों के नाम देखिए, जयशंकर प्रसाद जिनका नाटक है चंद्रगुप्त, पूछ लिया जाता है चंद्रगुप्त किस युग की तथा किसकी रचना है, तब आपको ध्यान रखना है कि जयशंकर प्रसाद की और प्रसाद युग अर्थात शुक्ल युग की रचना है। ठीक, और देखिए हरिकृष्ण प्रेमी, हरिकृष्ण प्रेमी जिनकी रचना है प्रतिशोध, और ये नाटक विधा में है। पूछ लिया जाए कि प्रतिशोध किस विधा में लिखी गई रचना है, तो नाटक विधा में है। ठीक, इतना आप जरूर ध्यान दीजिएगा। और आलोचनाकार जिनकी पहली रचना है रामचंद्र शुक्ल, और रामचंद्र शुक्ल की रचना त्रिवेणी है जो कि आलोचना विधा में लिखी गई है। पूछ लिया जाता है कि शुक्ल युग के एक प्रमुख आलोचक का नाम लिखिए, तो प्रमुख आलोचक जो हैं वो रामचंद्र शुक्ल जी हैं, ये जरूर ध्यान दीजिएगा। और इनकी रचना है त्रिवेणी। ठीक, और हजारी प्रसाद द्विवेदी जिनकी रचना है कबीर, और ये भी आलोचना विधा में लिखी गई है। ठीक, तो इन इनके नाम आप स्क्रीनशॉट लेते जाइए और इनको आप पढ़ जरूर लीजिए, क्योंकि इम्पोर्टेंट में पाँच नंबर जो एग्जाम में आपका पाँच नंबर इससे ज़रूर पक्का हो जाएगा, मैं ये गारंटी के साथ कह सकता हूँ। ठीक, और ज़्यादातर आप देखिए जो ये छः और छः महीने में ये जो नवंबर में फर्स्ट टर्म का एग्जाम होगा उसमें ये क्वेश्चन बहुविकल्पीय में पूछे जाएंगे। ठीक, तो आप इनको ज़रूर ध्यान दीजिए और देखिए आप स्क्रीनशॉट इनका ले लीजिए। सब कुछ अच्छे तरीके से शुक्ल युग मैंने कंप्लीट कर दिया है और ज़्यादा मैं आपको नहीं रटाऊंगा कि एक एक नंबर के पीछे पूरा शुक्ल युग रटा दूंगा, मैं आपको इम्पोर्टेंट चीज़ें रटाऊंगा जो हर हर वर्ष पूछी जाती हैं। ठीक, तो मिलते हैं आपके साथ अगले वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक एवं शेयर जरूर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए।